दोस्तों आज इस video में मैं आप लोगों को साइको कंपनी का जो क्रेन रहता है, इसमें जो आपका एक्जुलरी हॉस्ट का पैनल रहता है, इसका डायग्राम के बारे में स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। इसके साथ दोस्तों इसी पैनल का पांच गो फॉल्ट के बारे में भी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, कौन कौन सा फॉल्ट है जो आपका ढूंढने पे जल्दी मिलता नहीं है, इसके बारे में। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। डायग्राम देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हम लोग थोड़ा पैसा के बारे में सोचते हैं तो मान लीजिए कि कोई कंपनी में आपका बीस हज़ार पेमेंट है और आपको कंपनी बदलना है तो आपको तीस हज़ार पेमेंट चाहिए, तो हर कंपनी में आपका एक ही जैसा क्रेन नहीं रहता है। किसी में आपका डब्ल्यू एम आई का रहता है, किसी में आपका साइको का रहता है, किसी में आपका इलाइट क्रेन का रहता है, किसी में आपका वी एफ डी सिस्टम रहता है। देखिएगा मेरा यूट्यूब चैनल में बहुत सारा फ्रेंड रिक्वेस्ट भी किया है डब्ल्यू एम आई, इलाइट और वी एफ डी। मैं सबको बोला हूँ स्टेप बाय स्टेप हर कंपनी का क्रेन का डायग्राम मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। बहुत सारा फ्रेंड मेरा व्हाट्सएप में डायग्राम भी भेज देता है और हमको रिक्वेस्ट करता है कि ये डायग्राम हमको थोड़ा समझा दीजिएगा तो अच्छा रहेगा। मैं सबको यही बोलना चाहूँगा कि हर डायग्राम तो मैं आप लोगों को समझाऊंगा, लेकिन इतना गर्मी के चलते मैं हर रोज़ वीडियो नहीं बनाता हूँ, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो पहले दोस्तों मैं आप लोगों को न्यूट्रल का कनेक्शन के बारे में समझाऊंगा, इसके बाद आपका फेज का कनेक्शन के बारे में समझाऊंगा। तो जैसे ही मान लीजिए कि डायग्राम आप शुरू कर रहे हैं, तो देखना शुरू कर रहे हैं, तो पहले ही एक नंबर फॉल्ट के बारे में मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो इससे पहले प्रोडक्टिव पैनल और मेन होस्ट वाला वीडियो देख लीजिएगा, तो आपको ये डायग्राम भी बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाएगा। तो जब आपका सिटी पैनल में कंट्रोल सप्लाई बंद हो जाए तो उस टाइम आपको ये जो मेन होस्ट पैनल से आपका 10 नंबर 20 नंबर कनेक्टर आया है, किसके लिए आया है? एक्जुलरी होस्ट पैनल के लिए आया है। एक्जुलरी होस्ट का जो पैनल है इसमें से फिर 10 नंबर 20 नंबर कनेक्टर में किसके लिए जा रहा है? To city panel. तो जब भी आपका सिटी पैनल का कंट्रोल सप्लाई बंद हो जाए तो आपको एक्जुलरी होस्ट का पैनल में आके चेक करना है कि हमारा 110 वोल्ट सप्लाई आ रहा है या नहीं आ रहा है। अभी न्यूट्रल सप्लाई हमारा किस तरह काम कर रहा है, यहाँ पे जो एमसीबी लगा हुआ है, ये एमसीबी किस आधार पे आपका लगा हुआ रहता है, जिस हिसाब से आपका पैनल में लोड है उस हिसाब से आपका एमसीबी लगा हुआ रहता है।
किसी में आपका सौ टन का क्रेन रहता है, किसी में पचास टन का रहता है, किसी में आपका दस टन का रहता है। तो इस जगह में जैसे मैं छः एम्पियर के लिख के रखा हूँ, कोई कोई जगह में आपका दस एम्पियर का भी लगा हुआ रहता है, किसी में आपका चार एम्पियर का भी लगा हुआ रहता है। जिस हिसाब से इस पैनल में लोड है उस हिसाब से आपका एमसीबी लगा हुआ रहता है। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो यहाँ पे हमारा एनसी बनेगा। जैसे ही एनसी बनेगा तो हमारा पाँच सौ इक्यावन नंबर कनेक्टर में आएगा न्यूट्रल। जब न्यूट्रल आ गया, न्यूट्रल आने के बाद जितना सारा आपका ए टू पॉइंट है सारा ए टू पॉइंट में आपको न्यूट्रल का कनेक्शन करना है। अभी एक्सुलरी हॉस्ट का जो पैनल है इसमें कौन कौन सा टाइमर लगा हुआ है, कौन कौन सा पावर कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है और रेजिस्टेंस कॉन्ट्रैक्टर और टाइमर, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। तभी क्या होगा, देखिएगा बहुत सारा फ्रेंड हमसे ये पूछा है कि हम डायग्राम देखेंगे तो किस तरह से देखेंगे। डायग्राम देखने के लिए ये जितना सारा मैं लिख के रखा हूँ हर सिंबल के बारे में आपको जानना है। और इसके साथ अगर आप कोई कंपनी में ड्यूटी कर रहे हैं तो क्रेन में जाके भी आपको एक बार मिला के देखना है, तभी क्या होगा सारा डाउट आपका क्लियर होगा, नहीं तो डायग्राम देखना बहुत मुश्किल हो जाता है। अभी जैसे देखिए ऑफ डिले जो टाइमर है ये हमारा क्या है फाइव टी ओ, तो ये हमारा ऑफ डिले का टाइमर है। फाइव सी वन ये हमारा फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है, फाइव सी टू ये हमारा रिवर्स का कॉन्ट्रैक्टर है। और रोटरी लिमिट स्विच के लिए हमारा जो सिंबल दिया हुआ है यही सेम टू सेम आपका सिंबल दिया हुआ रहता है। कोई कोई जगह में आपका कुछ अलग टाइप से भी दिया हुआ रहता है। इसके ऊपर भी जब आप मेन होस्ट पैनल का प्रोडक्टिव पैनल वाला वीडियो देख लीजिएगा तो आपको और डाउट क्लियर हो जाएगा। इसके बाद ये हमारा ब्रेक थायरेस्टर के लिए कॉन्ट्रैक्टर है फाइव सी सेवन और ये हमारा ऑन डिले टाइमर है फाइव टी वन। और इस जगह में जिस हिसाब से आप टाइमर को सेटिंग करके रखिएगा उस हिसाब से आपका टाइमर काम करेगा। इसके बाद हमारा आ जाता है रेजिस्टेंस वन का कॉन्ट्रैक्टर फाइव सी फोर्टी थ्री। इसके बाद ऑन डिले टाइमर फिर है, तो ये फाइव टी टू जो है ये टाइमर को हम जीरो पॉइंट थ्री सेकेंड में सेटिंग कर देते हैं। इसके बाद जो हमारा रेजिस्टेंस टू का कॉन्ट्रैक्टर है फाइव सी फोर्टी टू और जो टाइमर है ये हमारा ऑन डिले टाइमर है, इसको हम जीरो पॉइंट फोर सेकंड में ही सेटिंग कर देते हैं। और जो लास्ट वाला टाइमर है इसको हम जीरो पॉइंट फाइव सेकंड में सेटिंग कर देते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको सेटिंग करना है।
और कोई कोई क्रेन में देखिएगा जब आपका नया क्रेन रहता है थोड़ा सा इधर उधर रहता है, लेकिन आपको अपना हिसाब से सेट कर लेना है जिस हिसाब से मैं डायग्राम बनाया हूँ। और साइको कंपनी में जब आप काम कीजिएगा तो आपको सेम टू सेम मिल जाएगा, इसमें से आपको कुछ भी अलग नहीं मिलेगा। अभी जो आपका न्यूट्रल का कनेक्शन है, जितना सारा ए टू पॉइंट है इसमें तो कनेक्शन होगा, काहे कि मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताया हूँ। अभी यहाँ से न्यूट्रल को काट करके जो आपका, जिसको हम लोग आरिया बोलते हैं और हबिस बोलते हैं, इसके लिए जो रोटरी लिमिट स्विच लगा हुआ है, तो न्यूट्रल सप्लाई हमारा पहले आया, किस में आया, जो आपका लॉटरी लिमिट स्विच लगा हुआ है। तो ये जो हमारा किट लिमिट स्विच के अंदर में दो गो किट रहता है, देखिएगा मैं प्रैक्टिकल वीडियो भी बनाकर आप लोगों को समझाया हूँ। तो ये जो किट में आपका दोनों तरफ कनेक्शन हो गया, एक हमारा फॉरवर्ड के लिए है, एक हमारा रिवर्स के लिए। ये जो दोनों किट है, जब तक आपका एनसी बना हुआ रहेगा तभी तक आपका फॉरवर्ड और रिवर्स का ए टू पॉइंट में न्यूट्रल सप्लाई मिलेगा। कोई कारण से ये रोटरी लिमिट स्विच अगर एनओ हो जाएगा, चाहे दोनों में से कोई एक किट एनओ होगा, तो पर्टिकुलर मान लीजिए ये रिवर्स का कॉन्ट्रैक्टर का अगर ये एनओ होगा तो रिवर्स बंद होगा, और अगर आपका फॉरवर्ड का जो आपका रोटरी लिमिट स्विच है, ये जो किट है ये एनओ होगा तो फॉरवर्ड वाला बंद होगा। इसी तरह से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको एक्सपीरियंस बनाना है। साइको कंपनी के क्रेन में जब काम कीजिएगा तो ये जो रोटरी लिमिट स्विच है, इसमें जो आपका न्यूट्रल देके मतलब कनेक्शन किया हुआ है, तो ये भी आपको एक बार चेक करना है। ज़्यादातर क्या होता है, ये जो रोटरी लिमिट स्विच है इसी में आपका फॉल्ट ज़्यादा आता रहता है, ठीक है। अभी दोस्तों फेज का कनेक्शन के बारे में आपको बहुत अच्छा से समझना है। यहाँ पे हमारा जो एमसीबी है, एमसीबी को जब ऑन करेंगे तो हमारे यहाँ पे एनसी बनेगा। एनसी बनने के बाद हमारा किस में आएगा, five A three. Five A three क्या है, हमारा फोर पोल का एक एमसीबी है। फोर पोल का जो एमसीबी है ये ऑन रहेगा तभी आपका फेज सप्लाई पूरा पैनल में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। देखिएगा एक फॉल्ट हम लोगों को ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है, ये जो एमसीबी है ये तो आपका ऑन है लेकिन कुछ भी आपका चल नहीं रहा है। जब आप टेस्टर में चेक कर रहे हैं तो आपका ए वन में चेक कर रहे हैं तो आपका टेस्टर जल रहा है, ए टू में चेक कर रहे हैं फिर भी आपका टेस्टर जल रहा है। तो उस टाइम आपको समझना है कि जो आपका न्यूट्रल का वायर है कहीं से कट गया है, इसीलिए आपका कुछ भी काम नहीं कर रहा है। अभी इस पर और एक टाइप का फॉल्ट आता है, जैसे ये फॉरवर्ड है, ये रिवर्स है, ये ऑफ डिले टाइमर है, और ये आपका ब्रेक का कॉन्ट्रैक्टर है और आपका ऑन डिले टाइमर है। इतना सारा जो मतलब पावर कॉन्ट्रैक्टर और टाइमर और ऑफ डिले टाइमर है काम कर रहा है, इधर के बाद से आपका रेजिस्टेंस काम नहीं कर रहा। तो उस टाइम भी आपको बहुत अच्छा से चेक करना है कि हमारा न्यूट्रल आ रहा है या नहीं आ रहा है।
आधा काम कर रहा है आधा नहीं कर रहा है, ऐसा भी बहुत बार होता है। और टेस्टर दे के अगर चेक करिएगा तो आपको हमेशा ज़्यादातर धोखा हो जाता है। टेस्टर के लिए भी एक वीडियो बनाऊंगा, देखिएगा टेस्टर में हम लोग क्या-क्या धोखा होता है और किस तरह से आपको टेस्टर दे के चेक करना है। तो ये दोस्तों हमारा तीन नंबर पॉइंट था। अभी फेज का कनेक्शन के बारे में अच्छा से आपको समझना है। ए थ्री में आया, एम सी बी जब ऑन है, जब आपका ऑन रहेगा तब आपका यहाँ पे एन सी बनेगा। एन सी बनने के बाद किस में आएगा, thermal overload relay. Thermal overload relay का किस में आएगा, आपका 95 और 96 में आएगा, ठीक है। 95 96 हमारा एनसी पॉइंट है। तो जब तक आपका एनसी बना हुआ रहेगा तब तक आपका क्या होगा, कंट्रोल सप्लाई चालू रहेगा। इसके बाद हमारा सप्लाई आगे आएगा, किस में आएगा, एस पी पी फाइव में। तो देखिएगा, इससे पहले भी मैं इसके बारे में आप लोगों को समझाया हूँ। जो आपका आर वाई बी तीनों सप्लाई है, ये तीनों सप्लाई पैनल में आएगा, तभी आपका ये जो एन सी पॉइंट है क्या होगा, एन सी बना हुआ रहेगा। कोई कारण से एक फेज नहीं आएगा तो आपका फिर ये एन ओ हो जाएगा। जब आपका एन ओ होगा तो आपका टोटली फेज सप्लाई आपका बंद हो जाएगा। इसके बाद जब आपका टोटल यहाँ से आपका एन सी बना हुआ है तब आपका फेज सप्लाई किस में आ रहा है, पाँच सौ तिरपन नंबर कनेक्टर में, मास्टर कंट्रोलर में। मास्टर कंट्रोलर का भी प्रैक्टिकल वीडियो और वायरिंग बना के भी आप लोगों को समझाया हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो फेज सप्लाई है आ गया। आने के बाद ये जो आपका मास्टर कंट्रोलर का किट है, ये किट के बारे में भी आपको समझना है। जैसे ये आपका बीच में सिंबल दिया हुआ है, मतलब मास्टर कंट्रोल जब आपका न्यूट्रल होगा, मतलब बीचों बीच होगा, तभी आपका ये किट काम करेगा। ये हमारा हबिस के लिए है, हबिस मतलब हॉस्ट साइड होता है, और ये हमारा नीचे तरफ का सिंबल दिया हुआ है, ये हमारा लोअर का है। और ये दोनों तरफ आपका सिंबल दिया हुआ है, मतलब दोनों तरफ मार्किंग देखिए ऐसे पूरा भरा हुआ है जितना सारा किट है। इसका मतलब होता है हमारा रिवर्स पे भी काम करेगा और फॉरवर्ड पे भी काम करेगा। क्या काम करेगा, मास्टर कंट्रोलर का किट काम करेगा। जैसे किस तरह से हमको फॉरवर्ड साइड चलाना है, तो फॉरवर्ड साइड का जो हमारा किट है ये तो एनसी बना, इसके साथ आपका ये जो ब्रेक का कॉन्ट्रैक्टर है ये भी किट, मतलब एक साथ में एक गो दो गो किट आपका ऑपरेट हुआ। ऑपरेट होने के बाद फिर आपका रेजिस्टेंस के लिए जो चार गो किट है वो भी ऑपरेट होना चाहिए। एक साथ में फॉरवर्ड साइड में छः गो किट ऑपरेट होगा, फिर आपका रिवर्स साइड पे भी छः गो होगा। और ये जो आपका जिसको हम लोग मतलब मास्टर कंट्रोल को जब बीचों बीच करते हैं तो इसीलिए इसको हम लोग न्यूट्रल किट बोलते हैं। और एक न्यूट्रल किट रहता है प्रोटेक्टिव पैनल के लिए। तो जब जब आपका मास्टर कंट्रोल बीचों बीच होगा तभी आपका ये ऑफ डिले टाइमर काम करेगा। अभी ऑफ डिले टाइमर हमारा किस लिए लगा हुआ है, रिवर्स और फॉरवर्ड में जो आपका झटका रहता है, झटका को रोकने के लिए हम लोग ऑफ डिले टाइमर लगाते हैं। ऑफ डिले टाइमर कितना सेकंड में सेटिंग करते हैं? 0.1 सेकंड में। अभी ये जो ऑफ डिले टाइमर है ये किस तरह से काम करेगा, तो पहले हम लोगों को फॉरवर्ड साइड किस तरह काम कर रहा है वो जानना जरूरी है। तो फॉरवर्ड साइड का जो मास्टर कंट्रोलर का किट है ये आपका एनसी बना। जब आपका एनसी बनेगा तो 5C2, मतलब ये जो हमारा 5C2 reverse का पावर कॉन्ट्रैक्टर है इसका एनसी पॉइंट में आया। एनसी पॉइंट करने के बाद ए वन में आ जाएगा। 5C1 ये हमारा फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है। जब आपका फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा तब हमारा हाविस साइड चलेगा, मतलब हॉस साइड चलेगा। तो इस तरह से आपका फॉरवर्ड साइड काम करता है। अभी रिवर्स साइड किस तरह काम करेगा, जब आपका रिवर्स साइड का मास्टर कंट्रोलर का किट एनसी बनेगा तो हमारा सप्लाई आगे आएगा। पाँच सौ छप्पन नंबर कनेक्टर होते हुए five C one, five C one क्या है, जो आपका फॉरवर्ड साइड का कॉन्टेक्टर है इसका एनसी में होते हुए रिवर्स का कॉन्टेक्टर ऑन होगा, तब हमारा क्या होगा, लोअर साइड चलेगा। लोअर मतलब आरिया होगा। और जब आपका आरिया साइड चलेगा तो उसके साथ आपका जो ऑफ डिले टाइमर है, ऑफ डिले टाइमर भी ऑन हो जाएगा। जब आपका ऑफ डिले टाइमर ऑन होगा, जैसे ही आप मास्टर कंट्रोल को न्यूट्रल कीजिएगा तो ये टाइमर क्या है, ऑलरेडी आपका ऑन है। तो एक सेकंड के लिए क्या होगा, पहले आपका हाबिस होगा एक सेकंड के लिए, फिर तुरंत वो बंद भी हो जाएगा। अगर आपको हाबिस नहीं चलाना है तो जैसे आप मास्टर कंट्रोल को न्यूट्रल कीजिएगा थोड़ा सा ऊपर जाएगा, फिर वो एक सेकंड के अंदर में बंद हो जाएगा। मतलब रिवर्स और फॉरवर्ड साइड में जो आपका झटका है वो सिर्फ रोक देगा। और ये किस लिए किया जाता है, गियर बक्सा का सेफ्टी के लिए किया जाता है कि सालों साल हमारा गियर बक्सा चलते रहे और गियर बक्सा में जो दाता रहता है, दाता में कुछ फॉल्ट ना आए। जो आपका रोप ड्रम रहता है इसमें आपका कोई कोई जगह में देखिएगा एल की बोल्ट देके पूरा फुल टाइट किया हुआ रहता है, बोल्ट हमारा टूट ना जाए, बहुत सारा मतलब पॉइंट रहता है। कोई कोई जगह में ये जो आपका ऑफ डिले टाइमर है बहुत से आदमी बाईपास कर देता है या खोल के हटा देता है। किस लिए थोड़ा सा दिक्कत होता है, जब आपको पॉइंट में काम करना रहेगा उस टाइम ये ऑफ डिले टाइमर क्या करता है, थोड़ा सा दिक्कत कर देता है। अभी ब्रेक का कॉन्ट्रैक्टर किस तरह काम करेगा, जब आप रिवर्स साइड चला रहे हैं तो इसका किट एनसी बना, ये किट एनसी बनने के साथ साथ आपका जो ब्रेक के लिए मास्टर कंट्रोल में किट है ये भी आपका एनसी बना। जब आपका एनसी बनेगा तो ये हमारा जो फॉरवर्ड का five C one power contactor है इसका जो एनओ पॉइंट है और फाइव सी टू इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से आपका इंटरलॉक दिया हुआ है कि चाहे हमारा फॉरवर्ड साइड चले या हमारा रिवर्स साइड चले, ब्रेक का कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन होगा, उसके साथ आपका एक ऑन डिले टाइमर भी ऑन होगा, क्योंकि इस जगह में आपका पाँच सौ चौंसठ नंबर वायर में लूप दिया हुआ है, इसीलिए ये चाहे रिवर्स साइड चले या फॉरवर्ड साइड चले, दोनों साइड में ही आपका ये जो ब्रेक का कॉन्टैक्टर है और आपका एक ऑन डिले टाइमर है, ऑपरेट होगा। इसके बाद आ जाता है हमारा ये जो रेजिस्टेंस का कॉन्टैक्टर है ये किस तरह से ऑन होगा। तो हमारा रिवर्स साइड चल रहा था, रिवर्स साइड के बाद हमारा ब्रेक का जो मास्टर कंट्रोलर का किट है ये भी एनसी बना। इसके बाद हमारा क्या होगा, जो रेजिस्टेंस के लिए जो हमारा मास्टर कंट्रोलर में किट है ये भी एनसी बनेगा। जब एनसी बनेगा तो क्या है, ये जो हमारा फाइव टी वन है ये टाइमर ऑन है। जब ये टाइमर ऑन होगा 0.2 सेकंड में हम सेटिंग करके रखे हैं, 0.2 सेटिंग के बाद क्या होगा, ये हमारा एनसी बनेगा। जब आपका एनसी बनेगा तो फाइव सी फोर्टी थ्री जो आपका रेजिस्टेंस वन का कॉन्टैक्टर है ये आपका ऑन होगा। जब आपका रेजिस्टेंस कॉन्टैक्टर ऑन होगा इसके साथ हमारा ऑन डिले टाइमर भी एक ऑन होगा। इस जगह में आपको एक चीज़ बहुत अच्छा से समझना है कि जो फाइव सी टू है ये जो एनओ पॉइंट है ये इस जगह में किस लिए लगाया गया है, किस पर्पस के लिए लगाया गया है। फाइव सी टू हमारा क्या है, रिवर्स का पावर कॉन्टैक्टर का एनओ है। तो कोई कारण से देखिए स्टैंडर्ड कंपनी का क्रेन में क्या होता है, थोड़ा सा बहुत ही सेफ्टी देके इंटरलॉक डाल के रखता है। तो फाइव सी टू हमारा रिवर्स का कॉन्टैक्टर है, कोई कारण से मान लीजिए ये टाइमर का एनओ आपका ख़राब हो गया तो टोटली आपका ये जो रेजिस्टेंस कॉन्टैक्टर और टाइमर आपका बंद नहीं होगा, एक साइड में ही बंद होगा, दूसरा साइड में आपका चालू रहेगा। इसी में हम लोगों को धोखा हो जाता है। क्रेन में जाके जब चेक करते हैं ना कि रिवर्स साइड में हमारा रेजिस्टेंस कॉन्टैक्टर ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है, पहले जाकर हम लोग वही चेक करते हैं, एक बार रिवर्स में चेक करते हैं, एक बार फॉरवर्ड में चेक करते हैं, ठीक है। तो देख रहे हैं जो हमारा रिवर्स साइड है टोटली सिस्टम आपका ऑपरेट हो रहा है, लेकिन फॉरवर्ड साइड में ऑपरेट नहीं हो रहा है। और साइको कंपनी का क्रेन में इस टाइप का फॉल्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो उस टाइम आपको क्या देखना है कि टाइमर को पहले फाइव टी वन का जो टाइमर का एनओ पॉइंट है इसको आपको चेक करना है, तभी आपका रिवर्स और फॉरवर्ड में काम करेगा। क्योंकि ये जो फाइव सी टू है ये हमारा रिवर्स साइड मतलब आरिया साइड के लिए है, ठीक है, और फाइव सी वन क्या है, हाबिस साइड के लिए है। तो सिर्फ आरिया मतलब एक साइड में ही आपका टोटल काम करेगा, दूसरा साइड आपका काम नहीं करेगा। तो बहुत आसान तरीका से इस टाइप का आपका फॉल्ट आएगा तो आपको तुरंत पता चल गया कि हमारा फाइव टी वन का जो टाइमर है ऑन डिले टाइमर, इसका एनओ खराब हो गया है, इसीलिए हाबिस साइड में क्या हो रहा है, लोड नहीं ले रहा है। जैसे ही हाबिस लगाएगा तो स्लो चलने लगेगा, धीरे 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 उठने लगेगा, और जैसे ही आरिया करेगा तो तुरंत स्पीड में चलने लगेगा।
तो ऐसे हड़बड़ दड़बड़ करके क्रेन में जाइएगा, जाकर ढूंढिएगा तो बहुत सा टाइम हम लोगों को लग जाता है फॉल्ट ढूंढने में। और जिस तरह से इस वीडियो में मैं आप लोगों को समझा दिया हूँ, इसके बाद आपको कुछ भी टेंशन नहीं है। एक वायर ले जाके इस जगह में जैसे ही आप बाईपास कर दीजिएगा, तुरंत आपका टोटल सिस्टम चालू हो जाएगा। रिवर्स पे भी चालू हो जाएगा, फॉरवर्ड साइड पे भी चालू हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आ जाता हमारा रेजिस्टेंस टू का। तो यहाँ पे हमारा रिवर्स का जो किट था ये एनसी है, ब्रेक का कौन जो आपका मास्टर कंट्रोल का किट है ये भी एनसी है, और रेजिस्टेंस वन का जो किट है ये भी एनसी है, और रेजिस्टेंस टू का जो किट है ये भी आपका एनसी बना। जब आपका एनसी बना तो फाइव टी टू जो हमारा टाइमर है ये जीरो पॉइंट थ्री सेकेंड के बाद ऑन हुआ। ऑन होने के बाद ये जो हमारा फाइव टी टू का एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट आपका एनसी बना। जब एनसी बना उस टाइम आपका फाइव सी फोर्टी टू जो कॉन्टेक्टर है ये ऑन हुआ। उसके साथ आपका एक five T three on delay timer भी ऑन हुआ। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा रेजिस्टेंस थ्री का किस तरह ऑपरेट हो रहा है। तो रेजिस्टेंस थ्री भी जो रेजिस्टेंस टू में ऑपरेट हो रहा था सेम टू सेम ऑपरेट हो रहा है। सिर्फ आपका रेजिस्टेंस के लिए जो चार नंबर कॉन्टेक्टर है ये जो ऑपरेट हो रहा है ये थोड़ा लास्ट वाला स्टेप है, इसीलिए किस तरह से ऑपरेट होगा, जब आपका मास्टर कंट्रोल चाहे रिवर्स साइड चले या फॉरवर्ड साइड चले, ये किट आपका एनसी बनेगा। और फाइव टी फोर ये जो आपका ऑन डिले टाइमर है ये एनसी बना। एनसी बनने के बाद फाइव सी फोर्टी जो रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर है ये ऑन हुआ। और इसके बाद भी अगर और स्टेप आपको लगाना है तो सेम टू सेम इस जगह में जैसा मैं बना के रखा हूँ सेम टू सेम आप लगा सकते हैं, इसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं होता है। देखिएगा एक वीडियो में मैं आप लोगों को समझाया हूँ कि पाँच नंबर छः नंबर स्टेप भी आप बना सकते हैं। बहुत सारा फ्रेंड ये भी हमसे रिक्वेस्ट किया था कि जो हम लोग रोटर का तीन गो वायर लगाते हैं डी ई एफ, इस पे भी एक गो स्टेप लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ कि आप लोग किस तरह से लगा सकते हैं। लगा तो सकते हैं लेकिन लास्ट में। और ये जो सिस्टम आपका काम कर रहा है टोटली यही सिस्टम रहेगा, सिस्टम में आपका कुछ भी चेंज नहीं होना चाहिए। और ये जो रेजिस्टेंस के लिए चार नंबर कॉन्टेक्टर है, चार नंबर कॉन्टेक्टर ऑन होगा, उसके बाद ही आपका जो रोटर वाला कॉन्टेक्टर आप लगा रहे हैं डी ई एम में, ये वाला कॉन्टेक्टर आपका रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों साइड में ऑन होगा, मतलब ऑन करना पड़ेगा, ना उससे पहले ऑन कर सकते हैं ना उससे बाद। अगर मान लीजिएगा बहुत सा फ्रेंड को ये भी डाउट है कि हमारा ये चार नंबर रेजिस्टेंस कॉन्टेक्टर जो है इससे पहले ही जैसे हमारा रेजिस्टेंस के लिए एक नंबर कॉन्ट्रैक्टर है, इसी जगह में हम रोटर वाला का जो मान लीजिएगा पाँच नंबर कॉन्ट्रैक्टर हम बता रहे हैं, इसको ऑन कर देंगे तो क्या होगा उस टाइम आपका क्या होगा, जैसे ही आप मोटर चालू करिएगा और आपका जो ये पाँच नंबर कॉन्ट्रैक्टर है ऑन होगा तो रोटर में आपका क्या होगा, रोटर शॉर्ट होगा। कभी कभी देखिएगा आपका शॉर्ट हो जाएगा। मतलब आज अगर आप कॉन्ट्रैक्टर लगा दिए, आज थोड़ी शॉर्ट होगा, दो दिन, दस दिन, एक महीना, पाँच दिन बाद शॉर्ट होगा। और जिस टाइम आपका पाँच नंबर कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, चाहे रिवर्स साइड में चले या फॉरवर्ड साइड में चले, बहुत ज़ोर से आवाज़ करेगा, घर करके आवाज़ करके ही वो स्पीड एकदम तुरंत बढ़ जाएगा। क्योंकि डी ई एफ रोटर का जो आपका वायर होता है, इसको अगर आप शॉर्ट करते हैं एक बार में, जैसे यहाँ स्टेप बाय स्टेप आप शॉर्ट कर रहे हैं और उसको आप डायरेक्ट शॉर्ट कीजिएगा तो आवाज़ तो करेगा ही मोटर। इसीलिए क्या होता है कि जो रेजिस्टेंस कॉन्ट्रैक्टर है, अगर बहुत अच्छा से आप ध्यान दे के कनेक्शन कीजिएगा तब तो कुछ भी नहीं है, मतलब दिक्कत नहीं है। और ये जितना सर आपका रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर है, चाहे साइको कंपनी का पचास टन या पच्चीस टन या सौ टन का क्रेन है, तो ज़्यादातर ये जो आपका मान लीजिएगा फॉरवर्ड और रिवर्स ब्रेक, ये सबको ध्यान नहीं भी दीजिएगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जितना सारा आपका रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर है और टाइमर है, बहुत अच्छा से आपको ध्यान देना है। अगर बहुत अच्छा से ध्यान दीजिएगा और कॉन्ट्रैक्टर का किट भी चेक कीजिएगा तो जल्दी आपका फॉल्ट आएगा नहीं और मोटर में रोटर कभी शॉर्ट होगा भी नहीं और मोटर जलने का कोई रीजन नहीं रहता है, मतलब मोटर किसी भी हाल में आपका जलेगा नहीं। और अगर ये सब में आप ध्यान नहीं दीजिएगा तो पचास टन रहे या सौ टन रहे, कभी ना कभी देखिएगा आपका मोटर जल जाएगा या आपका रोटर शॉर्ट हो जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।